Good morning students, study with K K में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको Figures Of Speech के बारे में बताया जाएगा, जो क्लास एलेवेंथ, ट्वेल्थ और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं Figure Of Speech number एक, सिमिली अर्थात उपमा अलंकार। A simile is a comparison between two objects of different kinds which have at least one point in common. The word as like और so are used for comparison. उपमा अलंकार में दो भिन्न प्रकार की वस्तुओं की तुलना की जाती है जिनमें कम से कम एक गुण समान होता है। एज लाइक या सो शब्दों का प्रयोग समानता व्यक्त करने के लिए किया जाता है। अर्थात यदि किसी अलंकार की पंक्तियों में एज लाइक और सो शब्दों का यूज हुआ हो तो निश्चित ही हम जान सकते हैं कि जो पंक्तियां हैं वो सिमिली की होंगी। Example, she is as fresh as dew. Example number two है I wandered lonely as a cloud. Example number three, the night is dark as the as a black stone. अलंकार दूसरा अलंकार जो होगा, दूसरा है मेटाफोर अर्थात रूपक अलंकार। In figure metaphor the things compared are treated as one and the same and the word of comparison as like so are not used. रूपक अलंकार में तुलना की जाने वाली बातों को एक मान लिया जाता है तथा तुलना प्रकट करने वाले शब्द एज लाइक सो का प्रयोग नहीं किया जाता। जैसे example, life is a dream, the camel is the ship of desert. Figure Of Speech number three, personification यानी मानवीकरण अलंकार। In personification lifeless objects and different and of abstract ideas are thought of as person having life. यानी इस अलंकार में निर्जीव वस्तुओं और भावों को सजीव मानकर व्यक्ति के रूप में वर्णन किया जाता है। एग्जाम्पल जैसे anxiety is sitting on her face, love is blind. Number four, apostrophe अर्थात संबोधन अलंकार। An apostrophe is a direct address to dead, to the absent और टू ए पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट और आइडिया। इस अलंकार में मृत, अनुपस्थित या मानवीकरण किए हुए पदार्थ या विचार को संबोधित किया जाता है। Example, O liberty why are you so dear, O death come soon. Number five, oxymoron अर्थात विरोधाभास अलंकार। In this figure of speech two opposite qualities are added to the same thing. इस अलंकार में एक ही वस्तु में दो परस्पर विरोधी गुणों को दिखाया जाता है। Example, life is bitter sweet, जीवन एक खट्टी मिठाई है। He was feeling sweet pain.
नंबर सिक्स, हाइपरबल, अतिशयोक्ति अलंकार। In hyperbole things are shown as greater or less, better or worse than they they really are. इस अलंकार में किसी बात को वास्तविकता से कहीं अधिक बढ़ा चढ़ाकर या घटाकर प्रकट किया जाता है। एग्जाम्पल हैं she wept ocean of tears, the rivers of blood flowed in the battle, युद्ध में खून की नदियाँ बह गईं। और नंबर सेवन, ओनोमेटोपोइया यानी ध्वनि सूचक अलंकार। In this figure of speech the sound suggest the sense or meaning. इस अलंकार में शब्द की आवाज़ से अर्थ का बोध होता है। एग्जाम्पल हैं द कैट्स म्याऊं, बिल्ली की आवाज़। जैसे यदि बाहर बिल्ली या कुत्ता बोलने की आवाज़ सुनाई दे तो हम अंदाज़ लगा लेते हैं, या अर्थ शब्द आवाज़ के से हमें अर्थ का बोध होता है कि बाहर बिल्ली या कुत्ता है। बीज हंस या मक्खियों का भिनभिनाना। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आई बटन को भी दबाएं जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें जिससे उन्हें लाभ हो। जय हिंद।